Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं साइंस के मोस्ट vvi question को। तो शुरू से लेकर एंड तक आप लोग वीडियो को देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का क्वेश्चन। आज जो है चालीस क्वेश्चन को पढ़ाने वाला हूं, जो काफ़ी मोस्ट vvi है, जो आपके एग्ज़ाम के दृष्टि से लेके आया गया है। तो स्टार्टिंग से एंड तक आप लोग वीडियो को देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन मलेरिया परजीवी है? प्लाज्मोडियम, लिस्मेनिया, प्रोटोजोआ, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, निम्न में से उत्तम ऊर्जा स्रोत कौन सा है? कोयला, लकड़ी, पेट्रोलियम, बायोमास। तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा जी? तो हम लोग राइट आंसर बायोमास यानी ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number third. Question number third है, सल्फर परमाणु की बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है? चार, पाँच, छः, सात। तो क्वेश्चन नंबर तीन का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर आपके स्क्रीन पे आ चुकी है। मानव हृदय में कोष्ठों की संख्या कितनी है? कितने भाग हैं? तीन है, चार है, दो है, तीन और चार, पाँच। तो क्वेश्चन नंबर चार का हम लोग राइट आंसर की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, नहीं चार होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, कवक में पोषण की कौन सी विधि पाई जाती है? मृतजीवी, समभोजी, स्वपोषी, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर की बात करें तो हम लोग ऑप्शन ए को क्या करेंगे? करेक्ट कर देंगे, यानी मृतजीवी क्या होती है? विधि होती है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पे आ चुकी है। निम्न में से कौन सा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है? C H four, C two S H six, C two H four, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, C two H four right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन आपके स्क्रीन पे आ चुकी है। इनमें से किस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक यानी पॉजिटिव होती है? तो अवतल लेंस, उत्तल लेंस, समतल अवतल लेंस एंड इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सात का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। ठीक है, उत्तल लेंस क्या होता है? पॉजिटिव यानी धनात्मक होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट आपके स्क्रीन पे आ चुकी है। किस लेंस का उपयोग कर दीर्घदृष्टि दोष को संशोधित किया जाता है? अवतल, उत्तल, कभी अवतल लेंस और कभी उत्तल लेंस, और ऑप्शन डी है आपका बेलनाकार। तो क्वेश्चन नंबर एट का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट, यानी उत्तल लेंस होगा। ठीक है, <clears throat> अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, एल्युमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया कहलाती है जस्तीकरण, एनोडीकरण, समृद्धिकरण, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का हम लोग राइट आंसर ऑप्शन बी को कर देंगे, यानी एनोडीकरण कहा जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या होता है? तो ऑप्शन हम लोग सी को क्या करेंगे, करेक्ट कर देंगे, यानी यूनिट होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके स्क्रीन पे आ चुकी। सामान्य नेत्र के लिए दूर बिंदु है 25 मीटर, 25 सेंटीमीटर, 25 एम एम या फिर अनंत। तो ऑप्शन बी हम लोग का क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन बी हम सॉरी ऑप्शन डी करेक्ट होगा, यानी अनंत होगा। ठीक है जी, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, हाइड्रोजन के दो परमाणु एक बीच के बीच कितने आबंध होते हैं? एक आबंध, दुई आबंध, थ्री आबंध या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बॉन्ड पूछा गया है तो कितने बॉन्ड होते हैं? तो क्वेश्चन नंबर बारह का हम लोग राइट आंसर ऑप्शन ए को कर देंगे, यानी एक बॉन्ड होते हैं हाइड्रोजन के बीच। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करता है? घास, गेहूँ तथा आम, घास, बकरी तथा मानव। एंड ऑप्शन सी है बकरी, गाय तथा हाथी। एंड ऑप्शन डी है आपका घास, मछली तथा बकरी। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट, यानी घास, बकरी और उसके बाद मानव राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह, कौन अनंतस्रावी और अंतःस्रावी और बाह्य ग्रंथि जैसा कार्य नहीं करता? अग्नाशय, पीयूष ग्रंथि, अंडाशय या फिर वृषण। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का हम लोग राइट आंसर क्या करेंगे, ऑप्शन सी को करेक्ट कर देंगे, यानी अंडाशय होता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके स्क्रीन पे आ चुकी है। कौन सा कार्बन यौगिक सबसे अधिक अभिक्रियाशील होता है? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का हम लोग राइट आंसर किसको करेंगे, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, यानी सी टू एच सिक्स हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एच फोर करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह, किस दर्पण का उपयोग सामान्यतः वाहनों का यानी पीछे दृष्टि पीछे देखने के लिए दर्पणों के रूप में किया जाता है? समतल दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो क्या होगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, यानी उत्तल दर्पण का यूज़ किया जाता है व्हीकल में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का हांस कहलाता है? उपचयन, अपचयन, संक्षारण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट, यानी अपचयन कहलाता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते क्वेश्चन नंबर अट्ठारह आपके स्क्रीन पे आ चुकी है।
कौन सी गैस वैश्विक उष्मन के वैश्विक उष्मन के लिए उत्तरदायी होता है? कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं कार्बन डाइऑक्साइड। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उन्नीस सबकी स्क्रीन पे आ चुकी है। पित्तरस कहाँ से स्रावित होता है? अग्नाशय, यकृत, छोटी आंत और इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, नहीं अग्नाशय से होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस, कौन सा अभिलक्षण वंशागत नहीं होता है? आंख का रंग, चमड़ी का रंग, शरीर का आकार और बाल की प्रकृति। क्वेश्चन नंबर बीस का हम लोग राइट आंसर की बात करेंगे तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा ना, बाल की आकृ प्रकृति। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपके स्क्रीन पे आ चुकी है। आधुनिक आवर्त सारणी में समूहों की संख्या कितनी है? सात, आठ, नौ या फिर अठारह। तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट आंसर ऑप्शन डी यानी अठारह करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस, ग्लूकोज के एक अणु में ऑक्सीजन की कितनी परमाणु है? चार, छः, आठ या फिर बारह। तो क्वेश्चन नंबर बाईस का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी हम लोग का क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो ये सात होता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस, किस वर्ण यानी रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे बड़ा है? लाल, नीला, पीला, बैंगनी। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस का हम लोग राइट आंसर की बात करेंगे तो जी, तो ऑप्शन ए हम लोग का क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, नहीं लाल होता है। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, फ्लेमिंग के बाम हस्त नियम के बाएं हाथ की तर्जनी संकेत करती है। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस का हम लोग राइट आंसर ऑप्शन बी को कर देंगे, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छब्बीस आपके स्क्रीन पे आ चुकी है। निम्न में से कौन सा यौगिक ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, किया जा सकता है? एथेनॉल, प्रोपेन, प्रोपेनॉल, एथेनोइक अम्ल, इनमें से सभी। तो क्वेश्चन नंबर छब्बीस का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, यानी इथेनॉल का उपयोग किया जाता है। अभी तक अगर आप लोगों ने कोर्स को परचेज नहीं किया है, कंप्लीट कोर्स आप लोग का बनाया गया है जिसमें मात्र आप लोग को ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में इसका रेट रखा गया है। पहले पाँच सौ निन्यानवे था, अब जो है इसका दो सिर्फ उनतीस रुपये रखा गया है। तो जल्दी से आप लोग इसका मौका लें, इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है, तो आप लोग जा कर के इसका फ़ायदा लेंगे। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, कौन सा पदार्थ लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है? अम्ल, क्षार, लवण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, यानी क्षार। ठीक है, क्षार हम लोग का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस आपके स्क्रीन पे आ चुकी है। नई कार्तीय चिन्ह परिपाटी के अनुसार दर्पण के सामने रखे गए बिंब की बिंब दूरी ली जाती है। तो धनात्मक, ऋणात्मक, कभी-कभी धनात्मक और कभी-कभी ऋणात्मक, और इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन बी को क्या करेंगे, करेक्ट कर देंगे, यानी ऋणात्मक। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस, खाद्य पदार्थ के डिब्बों पर जिंक के बजाय टीन का लेप होता है क्योंकि टीन की अपेक्षा जिंक महँगा होता है। इसका राइट आंसर की बात करें तो हम लोग ऑप्शन सी को क्या करेंगे, करेक्ट कर देंगे। टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील होता है। ठीक है, बहुत ही एक्टिव होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीस, निम्न में से कौन सा अंग संवेदी ग्राही नहीं है? कान, आंख, नाक या फिर दिमाग। तो क्वेश्चन नंबर तीस का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन डी हम लोग का करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतीस, समांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोधकों की संख्या घटने के उपरांत संयोजित प्रतिरोध का कुल प्रतिरोध कितना होगा? बढ़ेगा, घटेगा और अपरिवर्तित रहेगा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का हम लोग राइट आंसर क्या करेंगे, ऑप्शन ए को करेक्ट कर देंगे। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते क्वेश्चन नंबर बत्तीस आपके स्क्रीन पे आ चुकी है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, समजात अंगों का उदाहरण, हमारा हाथ और कुत्ते की अग्रपाद, हमारे दांत और हाथी के दांत, आलू और घास के ऊपरी भूस भूस्तारी एंड इनमें से सभी। तो क्वेश्चन नंबर बत्तीस का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतीस आपके स्क्रीन पे आ चुकी। निम्न में से कौन सा पद विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित करता है? R R to the power I to the power R, I R to the power I R to the power two, V to the power two, I and V I to the power two. तो राइट आंसर की बात करें तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस का हम लोग राइट आंसर ऑप्शन ए को कर देंगे। ठीक है, और पैंतीस, निम्नांकित में से कौन पुनरुद्भवन का उदाहरण है? हाइड्रा, अमीबा, स्पाइरोगाइरा, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, कौन सा अजैव निम्नीकरण कचरा है? तो टीपू पेपर, सॉरी टिश्यू पेपर है, केले का छिलका, थर्मोकोल, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो थर्मोकोल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, टिंडल प्रभाव प्रकाश की कौन सी परिघटना को प्रदर्शित करता है? तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस का हम लोग राइट आंसर किसको करेंगे? ऑप्शन डी हम लोग का करेक्ट हो जाएगा, यानी प्रकाश का प्रकीर्णन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अड़तीस।
पुष्प का नर जननांग कहलाता है। जननांग कौन सा होगा? पुंकेसर होगा, जायांग होगा या फिर पंखुड़ी होगा, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस का हम लोग राइट आंसर ऑप्शन ए को कर देंगे, ठीक है। पुंकेसर क्या होता है? नर जनन अंग होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो रासायनिक सूत्र काफ़ी आसान है। तो इसका रासायनिक सूत्र जो होता है C A O, C A O C L two, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, विरंजक चूर्ण, ठीक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस, निम्न में से कौन गंगा प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर चालीस का हम लोग राइट आंसर की बात करें तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, गंगा में मछली पालना, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.